तुमसे मिलने को दिल करता है रे बाबा, तुमसे मिलने को दिल करता है। तुमसे मिलने को दिल करता है रे बाबा, तुमसे मिलने को दिल करता है। तुम ही हो जिस पे दिल मरता है, तुम ही हो जिस पे दिल मरता है, तुमसे मिलने को दिल करता रे बाबा, तुमसे मिलने को दिल करता है, तुमसे मिलने को दिल करता रे बाबा, तुमसे मिलने को दिल करता है। तुम ही हो जिस पे दिल मरता है, तुम ही हो जिस पे दिल मरता है। Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. अभी तक आपने जो जीरो से हीरो सीरीज देख रहे थे, आपको मैं एक्स्ट्रा पार्ट वन से लेकर काफी वीडियो आपको दिया। तो अब मैं आपको R S Agarwal three writers जो बुक है उसका अनुपात समानुपात जो कि चौदह नंबर पार्ट पे है, उसका मैं एक एक क्वेश्चन का आज से सॉल्यूशन करूंगा। अगर आपकी बेसिक ठीक नहीं है इसका अनुपात समानुपात का, तो सबसे पहले आप पार्ट वन से लेकर पूरा देख लीजिए और उसके बाद यह video R S Agarwal three writers का देखना प्रारंभ कीजिएगा। तो आज से स्टार्ट कर रहे हैं। हाँ, आपको धैर्य से पढ़ना पड़ेगा, बिना स्किप किए हुए वीडियो देखना पड़ेगा और तब तक देखिए जब तक आपको समझ में ना आ जाए। अगर नहीं समझ में आता फिर से बैक कीजिए, फिर से देखिए और नोट्स भी बनाते चलिए। तो करें स्टार्ट, रेडी हैं? हाँ, अगर आप नए व्यूअर्स हैं तो अभी सब्सक्राइब मत कीजिएगा, वीडियो को देखिए लाइन बाय लाइन और अच्छा लगे ना तो लास्ट में सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो देखते हैं, पहला क्वेश्चन है R S Agarwal three writers का, जिसमें अनुपात और समानुपात का पार्ट वन लेकर आया हूं, उसका पहला क्वेश्चन, यदि ए अनुपात बी तीन अनुपात चार है, ध्यान दीजिएगा, ए अनुपात बी तीन अनुपात चार दिया है और बी अनुपात सी जो है आठ अनुपात नौ दिया है, यही ना दिया है। अच्छा, आप जरा गौर कीजिएगा, जब आपको यहां पे ए अनुपात बी अनुपात सी में से ए अनुपात सी निकालना है, अब देखिए तो ए का तो अनुपातिक वैल्यू है तीन, सी का अनुपातिक वैल्यू है नाइन, लेकिन बी देखिए, बी का क्या एक ही जो बी है क्या उसका दो वैल्यू हो सकता है? जब यहाँ पे चार है तो यहाँ भी चार होना चाहिए, यहाँ आठ है तो यहाँ भी आठ होना चाहिए। तो चार तो नीचे बनाया नहीं जा सकता है क्योंकि बनाएगा तो फ्रैक्शन में जाएगा। तो हम क्या करें, इसको अगर दो से गुना कर दे तो तीन दूनी छह और चार दूनी कितना हो जाएगा। अब देखिए बी का दोनों वैल्यू समान हो गया, जब दोनों वैल्यू समान हो गया तो ये कितना आ गया, यहाँ पे है ए का वैल्यू सिक्स, बी का वैल्यू कितना है एट और सी का वैल्यू कितना है नाइन, यानी छ आठ नौ। हमें पूछा किसका है, ए सी का, ए का कितना है छ, सी का कितना है नौ, कटेगा तो काट सकते हैं, तीन दूनी छह और तीन तिहाई, यानी दो अनुपात तीन, ए अनुपात सी बराबर दो अनुपात तीन होगा। क्या कहीं दिक्कत है? बिल्कुल ऐसे ही बनाइएगा। अगर ए अनुपात बी रहे, बी अनुपात सी रहे और ए अनुपात बी अनुपात सी का वैल्यू निकालना पड़े, या तो ए का निकालना पड़े, बी का या सी का, चाहे ए बी का, चाहे ए सी का, चाहे बी सी का, नहीं तो आप सिंपल देखिएगा ये बीच में बी है तो इसका वैल्यू दोनों इक्वल करें। कैसे इक्वल करेंगे? तो सिंपल तरीका, यहाँ एट था, यहाँ फोर था, दो से मल्टीप्लाई किए, लेकिन जब दो से कीजिएगा तो सब में करना पड़ेगा और इसको नहीं लिखना है, जो आएगा नया उसको लिखिएगा। तो आगे बढ़े क्या? चलिए तो बढ़ते हैं। क्वेश्चन अगला देखिए आप, यदि थ्री ए बराबर फाइव बी, टू बी बराबर थ्री सी हो तो अनुपात सी का मान निकालना है। अच्छा गौर कीजिए तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ये ऊपर है तो इसको नीचे ले आते हैं और ये नी ऊपर है तो नीचे आ गया। अब इसको यानी ए अनुपात बी बराबर कितना हो गया, पांच अनुपात तीन। क्या कोई दिक्कत है? अब इसको देखिए आप, इसको भी तो ऐसे लिख सकते हैं, बी ये ऊपर है तो नीचे आ गया, इसको छोड़ दीजिए, ये है ऊपर तो नीचे आ गया, यानी बी अनुपात सी बराबर कितना आ गया, तीन अनुपात दो। अब गौर कीजिए ए अनुपात सी ना निकालना है आपको। अब यहां से गौर कीजिए, हमें ए अनुपात बी अनुपात सी निकाल लेते हैं। ए अनुपात बी है पांच अनुपात तीन, अब बी अनुपात सी है तीन अनुपात दो। अब गौर कीजिए ये बी का देखिए वैल्यू तो सेम है, तो कुछ भी करने की जरूरत है क्या? तो सिंपल सा ए का वैल्यू पांच, बी का वैल्यू तीन और सी का वैल्यू दो। हमको पूछा ए सी, तो ए का वैल्यू हो गया पांच और सी का वैल्यू हो गया दो, यानी ए सी यानी ए अनुपात सी बराबर पांच अनुपात दो होगा। बिल्कुल आसान। अब यहाँ पे सवाल आ गया ए अनुपात बी अनुपात, देखिए ए अनुपात बी, बी अनुपात सी, सी अनुपात डी और ए अनुपात डी पूछ रहा। अब तो चार का केस आ गया, तो सिंपल सा बात है, हम वैसे ही बनाने का प्रयास करते हैं। ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी है, ए अनुपात बी है तीन अनुपात चार, बी अनुपात सी है आपका पांच अनुपात सात और सी अनुपात डी है आपका आठ अनुपात नौ। अगर उस तरीके से बराबर कीजिएगा तब तो दो बराबर करना पड़ेगा, ये भी करना पड़ेगा, ये भी करना पड़ेगा, जो कि लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। तो क्यों ना हम एक और शॉर्ट मेथड की ओर आ जाए।
तो देखिए वैसे तो बनाने का कई तरीका, लेकिन एक आसान तरीका बता दूं। आप देखिएगा जो खाली है, सी और डी खाली है ना, जो खाली है उसके पीछे वाला देखिए, उसके जस्ट बगल वाला, बगल, तो सी के बगल में कौन है, तो चार है। जो बगल में रहे ना उसी को आप बढ़ाते जाइए। चार है ना, यहां पर भी चार लिख दीजिए, यहां पर भी चार, बस जो खाली रहेगा उसके बगल में देखिए उसी को बढ़ाइए। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए डी खाली है ना, और उसके बगल में कौन है, सेवन है, सात है, तो सात लिख दी। अब यहाँ पे देखिए ए खाली है और उसके बगल में कितना है, देखिए यहाँ पे पांच, तो यहाँ पे पांच लिख दी। अब यहाँ गौर कीजिए, खाली है बी और ए और उसके बगल में है एट, तो हम एट लिख देंगे सब तक, सिंपल। और मान निकालने के लिए सबको गुना कीजिए। देखिए पांच से पांच तीन पंद्रह, आप पंद्रह को आठ से गुना कीजिएगा तो एक सौ बीस। इसको कीजिएगा चार पचे बीस, आप बीस को आठ से कीजिएगा एक सौ साठ, चार सते अट्ठाईस, अट्ठाईस को आठ से गुना कीजिएगा तो आठ अठ चौसठ, सोलह छः बाईस। ये देखिए चार सते अट्ठाईस, अट्ठाईस को नौ से कीजिएगा तो देखिए अट्ठाईस को नौ से नौ अठे बहत्तर, आ नौ दूनी अठारह, अठारह सात कितना हो जाएगा, पच्चीस, नहीं हो जाएगा। तो ये आ गया। अगर यह आपको विभाजित होता है या कटता है तो काट भी सकते हैं। देख लीजिए क्या चार से सब कट जाएगा, बिल्कुल कट रहा है। चार से काटिए, देखिए चार से काटिएगा चार तीन बारह, चार छक्का सोलह, चार पचे बीस, चार छक्का चौबीस, चार छक्का चौबीस और चार तीन बारह, यही ना कटेगा। अब देखिए तो अब किसी से भी कटेगा, अगर तीन से काटिएगा तो ये कटेगा, ये सब तो नहीं कटेगा, दो से भी नहीं कटेगा, नहीं कटेगा। इसका मतलब है कि ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी तो निकल गया आपका। आपको पूछा क्या है अनुपात डी, ए का अनुपात कितना दिया है तीस है और डी का अनुपात है तिरसठ। अब यहाँ तो कटेगा, तीन से तीन ना है या तीन से काटेगा इक्कीस बार, यानी दस अनुपात इक्कीस जो होगा यही आंसर आपका होगा। तो आप लाइक और शेयर भी करते रहिए, केवल देखने से काम नहीं चलेगा। और वीडियो को जितना ज्यादा हो सके आप उतना ज्यादा बार देखिए और नोट्स भी बनाइए और सामने बुक खोल कर भी रखिए। तो आइए देखिए अगला क्वेश्चन, फोर नंबर क्वेश्चन है, एक्स अनुपात वाई बराबर तीन अनुपात चार, वाई अनुपात जेड बराबर पांच अनुपात छह तथा जेड अनुपात तो डब्ल्यू बराबर दो अनुपात तीन, तो एक्स अनुपात डब्लू का मान पूछा जा रहा है, तो क्या कीजिएगा, देखिए क्वेश्चन तो वही है, एक्स अनुपात वाई अनुपात जेड अनुपात डब्लू, यही सेम क्वेश्चन है। आप मान रख दीजिए एक्स अनुपात वाई तीन अनुपात चार, वाई अनुपात जो जेड है पाँच अनुपात छः, जेड अनुपात डब्लू जो है दो अनुपात तीन है। देखिए सेम क्वेश्चन है। फिर अब देखिए जो छूटा है उसके बगल वाला तो चार यही होगा, इसके देखिए छूटा के बगल में सिक्स, इसके बगल में टू, इसके बगल में टू, इसके बगल में फाइव है तो यहाँ पे फाइव गुना कीजिए पाँच तीन पंद्रह दूनी तीस, चार पचे बीस और बीस दूनी चालीस, छः चका चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस, चौबीस तिहाई बहत्तर, यही ना होगा। अब देखिए तो क्या एक संख्या है जिससे पूरा कट जाए? हाँ तो है, ये है आपका दो से नहीं, दो से पंद्रह बार, दो से बीस बार, दो से चौबीस बार और दो से छत्तीस बार, यही ना। एक्स और डब्लू ना पूछ रहा है, एक्स का वैल्यू कितना आया पंद्रह और डब्लू का वैल्यू कितना आ गया छत्तीस, कटेगा तीन पचे पंद्रह और तीन से बारह, यानी पांच अनुपात कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा। समझ में आ ही गया होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सब सेम क्वेश्चन है, एक ही ट्रिक है। अगर दिक्कत हो रहा ना तो आप पार्ट वन से जाकर देखिए। ये तो आर एस अग्रवाल थ्री राइटर्स का बुक का पढ़ा रहा हूं और इसके पहले मैंने बेसिक कर दिया है, जीरो से हीरो ना बना दिया तो फिर कहना वाले में जाकर आप देखिए उसमें पार्ट वन से तो आपको पूरा बेसिक समझ में आएगा और उसमें यह भी बताया गया कि अनुपात होता क्या है, समानुपात होता क्या है। तो आइए आगे देखते हैं। अब देखिए ये भी वही क्वेश्चन है, ए अनुपात बी अनुपात सी, ए अनुपात बी है सात अनुपात नौ, बी अनुपात सी है पांच अनुपात चार। देखिएगा दोनों मेथड अप्लाई है, लेकिन यहाँ पे देखिए बी का वैल्यू एक जगह नौ है, एक जगह पांच है, हम बराबर करना चाहते तो पांच से ऊपर गुना कर दीजिए और नौ से नीचे। तो देखिए सात से सात पचे पैंतीस और नौ से नौ पचे पैंतालीस, नीचे देखिए नौ से कीजिएगा तो नौ से नौ पचे पैंतालीस नहीं, और नौ से नौ चका छत्तीस। तो देखिए ए का वैल्यू कितना है, ए का वैल्यू जो है आपका पैंतीस, बी का देखिए दोनों में फोर्टी फाइव है और सी का कितना आ गया थर्टी सिक्स। ए बी सी का अनुपात पूछा था, अभी कटेगा नहीं कटेगा, तो ए का आ गया थर्टी फाइव, बी का फोर्टी फाइव और सी का कितना आ गया थर्टी सिक्स, यही ना होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सबका वैल्यू जो है ए बी सी का पैंतीस, पैंतालीस और कितना होगा छत्तीस, यही आपका आंसर होगा। कटने का है गुंजाइश, बिल्कुल नहीं कटने वाला है।
अब नीचे वाला देखिए, सब क्वेश्चन बिल्कुल सेम है, कहीं भी अंतर नहीं है। यह भी क्वेश्चन तो वही है, ए अनुपात बी अनुपात सी, ए अनुपात बी है दो अनुपात तीन, बी अनुपात सी है पाँच अनुपात सात। अब इसको भी बनाइए। अब यहाँ पे गौर कीजिए, ए और बी, बी का ही ना अंतर है केवल, ए बी में एक जगह तीन एक जगह पाँच है, तो इसको हम कर देते हैं पाँच से गुना और इसको कर देते हैं तीन से, बस सिंपल सा तरीका है। पाँच से कीजिएगा देखिए तो ये हो जाएगा पंद्रह, और तीन से कीजिएगा तो ये हो जाएगा पंद्रह, तो गुना कर दीजिए कितना आ जाएगा, इसको गुना कीजिएगा तो ये पाँच दूनी दस और पाँच से पाँच आई पंद्रह, तीन से कीजिएगा तो कितना हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह सतिया इक्कीस, यही ना होगा। ए का वैल्यू आ गया दस, बी का वैल्यू आ गया पंद्रह और सी का वैल्यू कितना आ गया इक्कीस, यानी दस अनुपात पंद्रह अनुपात इक्कीस जो होगा आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। कहीं समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। देखिए सारा एक ही तरह का है क्वेश्चन, आप केवल थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए। सेवन नंबर क्वेश्चन है आपके सामने। देखिए यह क्वेश्चन तो और अजूबा है और आसान भी है, बिल्कुल आसान। इसको आप ऐसे लिख सकते हैं, ए बटे थ्री, ए बटे थ्री, बी बटे फोर, सी बटे फाइव। और गौर कीजिए, देखिए जब ऊपर अल्फाबेट रहे ना नीचे अंक, तो वही उसका वैल्यू हो जाता है। तो ए का मान कितना हो गया तीन, बी का कितना हो गया चार और सी का कितना हो गया पाँच। ये तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, सबसे पहले फ्रैक्शन तोड़ लीजिए। सबसे पहले क्या कीजिए, फ्रैक्शन तोड़ने का तरीका क्या है, जो नीचे है दोनों का एलसीएम लीजिए, नौ तीन का एलसीएम कितना होगा नौ, और जो एलसीएम आएगा ना उसी को क्या कर दीजिए, दोनों में गुना कर दीजिए। तो कितना नौ से नौ कट गया तो दो, और तीन से तीन तीन नौ, यानी दो अनुपात तीन हो गया। किसका वैल्यू, ए अनुपात बी का। अब बी अनुपात सी का निकाल लीजिए, सात चौदह का लघुत्तम चौदह, तो दोनों में क्या कर दीजिए चौदह से मल्टीप्लाई, चौदह से चौदह कट गया, सात से सात दूनी चौदह, तो दो दूनी चार और पाँच का पाँच, यही ना होगा। देखते जाइएगा। अब इसमें देखिए डी अनुपात सी है, पाँच और दस का लघुत्तम कितना हो जाएगा दस, तो दस से गुना कर दीजिए दोनों में, पाँच से कटेगा पाँच दूनी दस, नहीं, और दस से दस तो सात अनुपात कितना हो जाएगा तीन दूनी छः, यही ना होगा। अब तो आ गया, जो पहले बनाते थे बिल्कुल वैसे ही तो है, बस क्वेश्चन को घुमा रहा है। तो हम लोग घूमने वाले थोड़ी हैं, हम लोग क्वेश्चनों को घुमा देंगे। अब देखिए यहाँ पे ए अनुपात बी दो अनुपात तीन, अब बी अनुपात सी चार अनुपात पाँच। अब यहे में मत घुसा दीजिएगा कि यहे में पांचों रहे चारे रहेगा, और डी अनुपात सी, देखिए अब कितना चालाकी किया है, बहुत चालाक है। इसको देखिए पहले उलट दिया कि बच्चा उलट जाए, हम उलटने वाले हैं। पहले सी का वैल्यू लिखेगा और तब डी का लिखेगा, इसलिए ध्यान रखिएगा, यही सब मिस्टेक होता है एग्जाम में। सी का वैल्यू कितना है छः और डी का वैल्यू कितना था सात। अब तो जानते हैं जो छूटा रहता है उसके नज़दीक वाले को लिखते हैं, नज़दीक वाला। अब इसमें देखिए पाँच है नज़दीक में तो पाँच लिख दिए, इसके नज़दीक चार है तो चार लिखे, इसके नज़दीक में छः है तो छः लिख दिए। गुना कीजिए चार दूनी आठ, आठ छः का अड़तालीस, चार तीन बारह, बारह छः बहत्तर, पाँच तीन पंद्रह, छः का नब्बे, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह सते कितना होता है एक सौ पाँच, यही ना होता है। अब देखिए तो किसी अंक से कटने वाला है सब तो कटेगा, कितना से कटेगा, तीन से कट जाएगा। तीन से काटिएगा ना तो तीन से सोलह तीन अड़तालीस, तीन दूनी छः, तीन चक्का बारह, तीन तीन नौ, तीन तीन नौ और तीन पचे पंद्रह, यानी कितना हो जाएगा सोलह चौबीस तीस पैंतीस हो जाएगा। तो ए बी सी डी का अनुपात आपसे पूछा था, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, तो उस कितना आ गया, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी करिएगा तो सोलह चौबीस तीस पैंतीस, सोलह चौबीस तीस और पैंतीस आपका आंसर हो जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा दिमाग लगाया गया है इसमें, गौर कीजिए तो आपको लाना है पी एस एक्स ना, आप बटा में लाना है क्यू आर वाई, तो इधर भी पी एस एक्स आना चाहिए ना। तो देखिए पी क्यू तो है आपका तीन अनुपात चार, अब यहाँ सोचिए पी के बाद वहां पे एस ना चाहिए, हाँ तो इस उलट दे तो एस पांच अनुपात आठ हो जाएगा। उसके बाद हमको चाहिए एक्स ना, यहाँ एक्स है, ठीक है, है ना, तो ठीक है। अब हमको चाहिए जिस रूप में उस रूप में लाते हैं। देखिए हमको लाना है इस रूप में से पी एस एक्स बटे क्यू आर वाई। देखो हम सब क्या करते हैं, गुना कर देते हैं, पी बटे क्यू, एस बटे आर और एक्स बटे वाई। देखिए आना गया पी एस एक्स और बटा क्यू आर वाई, मान रख दीजिए तीन बटे चार, आई कितना है पाँच बटे आठ और पाँच बटे तीन। देखिए तीन से तीन कट जाएगा और कोई कटेगा नहीं कटेगा, तो कितना हो जाएगा पचास पच्चीस और बटा में आठ चक बत्तीस, यानी आंसर कितना हो जाएगा पच्चीस अनुपात बत्तीस हो जाएगा। बस थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा क्वेश्चन बन जाएगा आपसे। इसमें भी देखें कितना अच्छा से पूछा है, हमको पूछा है ए सी बटे क्या बी डी, ए आ सी ठीक तो है, ए बटे बी और गुने सी बटे डी, तो देखिए ए सी बटे बी डी आ गया, ये कितना दिया है ए बटे सी पाँच अनुपात सात, और सी अनुपात डी देखिए कितना दिया है दो ए बटे कितना तीन बी, ऐसी ना है। एक और लाइन इसमें बढ़ाइए, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं दो बटा तीन, इसको ए बटे लिख सकते हैं नहीं। अब इसको देखिए पाँच बटे सात और दो बटे तीन, और ई ए बी के बदला में हम ए बी का मान लिख सकते हैं पाँच बटे सात, ये ना होगा। तो पचास पच्चीस दूनी पचास और उनचास ये कितना हो जाएगा, एक एक सौ सैंतालीस हो जाएगा, यानी पचास अनुपात कितना होगा एक सौ सैंतालीस। तो इस तरीके से भी आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। थोड़ा सा दिमाग इधर उधर करके भी बनाइए। तो देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन, आप गौर कीजिए, वही क्वेश्चन है, ए अनुपात बी अनुपात सी है, ए का चार बी का पाँच है, बी का पंद्रह सी का कितना है। देखिए यहाँ बी का पंद्रह तो पंद्रह हो जाता तो बात बन जाएगा, तो तीन से गुना कर देते हैं, चार तीन बारह, पाँच तीन पंद्रह, यानी बारह अनुपात पंद्रह अनुपात कितना हो गया। अब ए के देखिए सी के जगह पे कितना रख दे सोलह, ए के जगह पे बारह, सी के जगह पे सोलह नहीं, और ए के जगह पे, ए के जगह पे बारह, ये ना होगा। ए देखिए अब यहाँ पे सोलह सोलह कितना होता है दो सौ छप्पन घटे एक सौ, एक सौ चौवालीस। अब गौर कीजिए, और दो सौ छप्पन प्लस एक सौ चौवालीस तो ये आ जाएगा एक सौ बारह और चार सौ कटेगा, चार से एक सौ दा और चार दूनी आठ चार आठ बत्तीस, चार सात अट्ठाईस और चार दूनी आठ चार पच्चीस बीस, सात बटे पच्चीस, यानी अनुपात में तो अनुपात में लिख दीजिए सात अनुपात पच्चीस, ये ना होगा। इसको देखिए, ये इसको हम ऐसे लिख सकते ए बटे बी बराबर बी बटे सी। अब देखिए तिरछा गुना कीजिए तो बी को बी से करेंगे तो बी स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा ए सी। अब इसका देखिए ए के पावर चार बटे बी के पावर दो के पावर दो लिख सकते हैं, तो ए के पावर चार, अब बी के पावर दो का मान कितना है ए सी, तो ए के पावर चार A square C square, A square से ही कट जाएगा ए स्क्वायर बार, तो ए स्क्वायर बटे यानी ए स्क्वायर अनुपात सी स्क्वायर आपका आंसर हो गया। तो आज बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप जहां भी रहे खुश रहे, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। और एक बात याद रखिएगा, जो भी आपको पढ़ाया गया है उसको आप खुद से भी बनाने का प्रैक्टिस करें। आगे भी आप बनाइएगा और जब दिक्कत होगा तो अगले वीडियो में चेक कर लीजिएगा, ठीक है। और बेसिक जानना चाहते हैं तो शुरू से देखिए, पार्ट वन से देखते रहिए। और अगर आपको यह वीडियो सबसे अच्छा लगा होगा ना तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले।
तो फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ, पार्ट टू लेकर आ रहा हूं। तब तक take care, be enjoy, keep watching. जय हिंद, जय भारत।